है थेर सब्सक्राइब तो मैं चैनल और प्रेंट्स अगर अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दिजिए क्यूंकि हम बताते हैं आपको इंग्लिश सीखने के सबसे आसान और सरल तरीका फ्रेंट्स मैं आप लोग को वैसे तरीके बिल्कुल सरल तरीके से समझाने के कोशिश करता हूं कि एक बिल्कुल कम पढ़ाने का आदमी भी समझ सके ठीक है फ्रेंट्स अगर फिर भी मेरे समझाने में कुछ पाकिर गई हो तो आप कमेंट में लिखकर मुझे बताना कि क्या कमी है कुछ क्या है करना चाहिए मुझे की सरे सो और चेंज करना चाहिए बढ़ाने की जो तरीके है ठीक है तो लेट्स स्टार्ट अधा क्लास ओप देव Friends पिछली classes में मैंने आपको present continuous tense के affirmative sentences बताये थे और infinitive sentences बताये थे means आपको यादी होगा कि यसे वह जा रहा है He is going ठीक है? affirmative sentence है और infinitive sentence क्या होता है? वह खेलने जा रहा है to plus verb तो वह खेलने जा रहा है He is going to play वह मुझसे मिलने आ रहा है He is coming to meet me This is the infinitive ठीक है friends? तो आज हम सिखेंगे present continuous में ही negative and negative and question notes ठीक है friends? तकम मैं एक sentence लेता हूँ फिर उसको याँ negative and negative and question notes में बनाएंगे जैसे उसका भाई उसका भाई नहीं आ रहा है simple है आप आपको जब मैंने बताया था कि negative and interrogative and question notes का जो भी formula मैंने basic में बताया था आपको same किसम वही formula सब जगल अगू होगा उसमें कोई भी changing नहीं है ठीक है friends? तो helping word के बाद not लगाते हैं इसमें भी करेंगे he is not sorry उसका भाई है ना तो his brother is not coming ठीक है friends? हम इसको interrogative मिलेंगे अब interrogative में क्या होता है? मैं जो पढ़ाया हूँ आपको basic में उसमें interrogative की बात कर रहा हूँ किसी बुक की बात नहीं कर रहा हूँ आपने कोई बुक पढ़ी होगी तो इसमें interrogative का मतलब who, why, when, where, what ये सब होता है but मैं interrogative यानि क्या सचुरू होने वाले sentence और question what वाले sentences को मैंने अलग करके रखा है तो who मैं interrogative पूछ रहा हूँ interrogative में क्या सचुरू होता है क्या उसका भाई नहीं आ रहा है तो इसमें interrogative का making formula आपको याद होगा अगर आपने basic का वीडियो दिखा होगा तो कि interrogative में हमेशा हम helping verb पहले लगाते हैं तो इसका helping verb is है तो is पहले लगाएंगे is his brother not coming अगर आपर रहता नहीं आपर नहीं रहता यह नहीं रहता तो not नहीं लगता is his brother coming ठीक है फ्रेंट्स अगर क्वेशन लेते हैं उसका भाई कब आ रहा है उसका भाई कब आ रहा है तो क्वेशन और सबसे पहले वेन उसके बाद हेल्पिंग वर इस इस ब्रदर कमिंग ठीक है फ्रेंट्स यह नेगेटिव यह एंट्र नेगेटिव और एक्वेशन ओड़ हो गया बहुत ही सिंपल है और कह जाता है कि प्रिजेंट कॉंट्विस टेंस जो है सबसे सिंपल है सबसे सिंपल है इसको समझना मैं से एक ऐसा टेंस है जिसका इसतेमाद लोग जो नहीं पढ़े लिखे हैं वो भी करते हैं और कर लेते हैं ठीक है फ्रेंट्स तो उम्मद करता हूँ कि आपको समझ मागया होगा नेगेटिव और एंट्रोगेटिव और क्वेश्टिन वर कैसे बनाता है अब इसमा अगर हम इंफिनिटिव के साथ हम लेता है इंफिनिटिव इसको मैं मिटा दे रहा हूं अप्लिक ले ना वाव मुझसे मिलने नहीं आ रहा है तो ही इस नौट कमिंग तू मिट मी ठीक है यहां पर जब भी इंफिनिटिव आए इस डबल वर वर आए तो इसमें हम डबल वर दुसरे वर्व लिखने से पहले तू जरूर लगाते हैं ठीक है अब यहां इसका एंट्रोगेटिव बना लेते हैं सिंपल है इस ही नौट कमिंग तू मिट मी ठीक है अब इसका क्रेश्चन अट कर लेता है तो क्रेश्चन अट में लिखते हैं कि वह मुझसे मिलने क्यों आ रहा है क्यों आ रहा है क्यों आ रहा है ठीक है अब यहां कुछ संत्रेंस और संत्रेंस देखते हैं पर और अच्छी तरसे समझते हैं ठीक है फ्रेंट्स तो चलिए देखते हैं वे लोग जगडा क्यों कर रहे हैं वाई यार देख्वारे लिंग क्या वह खाना पकारी है इस शी कुकिंग क्या तुम चाय नहीं पी रहे हो आर यू नट टेकिंग टी क्या उसका भाई फुटबॉल नहीं खेल रहा है इस इस ब्रदर नट प्लेइंग फुटबॉल क्या उसके पिता जी उसे अंग्रे जी नहीं पढ़ा रहे है इस इस फादर नट टीचिंग हिम इंग्लिश तुम ऐसा क्यों कर रहे हो वाई आर यू डूइंग सो या वाई आर यू डूइंग दिस तुम्हारा भाई क्यों रो रहा है वाई इस जूर ब्रदर क्राइंग क्या वा मुझे तंकरने आ रही है इस शे कमिन टू व्यक्समी तुम उसे गाली क्यों दे रहे हो वाई आर यू अब्यूजिंग हिम वाई गीत कहां गा रहा है वेर इस जी सिंगिंग सोंग क्या वाई गीत गाने जा रहा है क्या पंची चैचा रहा है आर बर्ट्स चर्पिंग तुम दोपार में क्यों सो रहे हो वाई आर यू स्लिपिंग अपनून वहाँ मुझे क्यों बुला रहा है वाई इस ही कॉलिंग मी तुम अपने पिता जी को होस्पिटल लेकर क्यों नहीं जा रहे हो वाई आर यू नॉट टेकिंग यूर फादर तु दो होस्पिटल ठीक है फ्रेंट्स तो ये था आपर आज का क्लास उमीद करता हूँ कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और अब तक का हमारा वीडियो देखने के लिए थांक्स थांक्स अलोट और धन्यवाद और हाँ फ्रेंट्स जो हम लाश्ट में क्वेस्टिन पूछेंगे उसका जवाब आप कमेंट में जरूर देना ठीक है फ्रेंट्स